इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई Side effects होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Forahale 400 Inha Caps एक इन्हेलर में दो दवाओं का मिश्रण है। It relieves the long term symptoms of asthma and COPD, making breathing easier. यह सूजन का कारण बनने वाले कुछ रासायनिक मैसेंजर के स्राव को अवरुद्ध करके काम करता है और एयरवे में मांसपेशियों को आराम देता है। आपका डॉक्टर आपको बताएगा कि आपको अपने इन्हेलर का इस्तेमाल कितनी बार करने की ज़रूरत है। इस दवा का असर कुछ दिनों के बाद नोटिस किया जा सकता है, लेकिन कुछ हफ्तों के बाद ही यह अपने अधिकतम तक पहुंचेगा। इस दवा को असरदार होने के लिए इसे नियमित रूप से लिया जाना चाहिए, इसलिए आप इसे लेते रहें, चाहे आपको कोई लक्षण न हो। इसका मतलब है कि दवा का असर हो रहा है। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण और भी खराब हो सकते हैं। अचानक हुई सांस लेने में परेशानी से राहत देने के लिए इस दवा का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। अगर अचानक सांस उखड़ना शुरू हो जाती है तो अपने बचाव इन्हेलर का इस्तेमाल करें। इस दवा से लाभ प्राप्त करने के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आप अपनी इन्हेलर तकनीक सही रखें, अन्यथा यह भी काम नहीं करता है। The most common side effects are nausea, vomiting, respiratory tract infection, hoarseness of voice, fungal infections in the mouth, cough, headache, sore throat, musculoskeletal, यानी कि बोन, मसल और joint pain, and increased heart rate. अगर आपको ये हो जाए तो इसे लेना बंद न करें, बल्कि अपने डॉक्टर से बात करें। आप इनमें से कुछ लक्षणों की अपने मुंह और गले को पानी से कुल्ला और गरारा करके या अपने इन्हेलर का उपयोग करने के बाद अपने दांतों को ब्रश करके रोकथाम सकते हैं। दूसरे दुर्लभ Side effects हैं जो गंभीर हो सकते हैं। अगर आप उनके बारे में चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इसे लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए ताकि वो आपको एक उचित Dose दे सके। अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारण की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।